Assalam o Alaikum Everyone, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और वीडियो को भी ज़रूर लाइक कर लीजिए, शुक्रिया। और आज का व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं। आज का व्लॉग तो बहुत ही अच्छा है। हम लोग हमारी खाला जान को जो है बाहर लेके गए थे खाने पे, तो आप सारी वो दावत जो है वो देखेंगे इस व्लॉग में। और अभी तो हम लोग सोकर उठे हैं, सोकर उठते हैं ना जब, तो बिल्कुल भी खाने का मूड नहीं होता, तो काफ़ी टाइम तो गुजर ही गया। तो फिर सोचा क्या खाएं, तो मैंने और अम्मी ने अपने लिए जो है वो नूडल्स बना लिए थे। और ये वाले नूडल्स हमें बहुत पसंद है। अगर आप लोगों को यहाँ पे मिले पाकिस्तान में, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। साथ में ये जो है चटनी है, और चटनी जो है वो गार्लिक की और चिली की हम लोग बनाते हैं, और ये इतने मज़े की लगती है, मतलब सही स्पाइस ऐड कर देती है। उसके अलावा फ्लेवर भी ऐड बहुत अच्छा कर देती है। और फिर उसके बाद जो इन नूडल्स का टेस्ट आता है एंड पे आप इसके ऊपर थोड़े से सेसमी सीड्स अगर स्प्रिंकल कर देना तो बहुत ही मज़े के बन जाते हैं। और बस दिन में आजकल तो बहुत ही काम हमें हैं, तो दिन में हम लोग बाहर निकलते हैं। यही जब थोड़ा सा चार पाँच का टाइम होता है, इस टाइम धूप ज़रा कम होती है, मगर इस टाइम भी धूप आप बिलीव करें इतनी चुभ रही होती है। अगर हम बारह बजे निकलें तो उस टाइम तो पता नहीं क्या आलम होगा। तो बस अभी काम वाम हम लोग कर रहे हैं जो भी है, उसमें मैं और भाई जो है वो बाहर आए थे। और हमें जो है फिर अम्मी का फ़ोन आया था कि उन्हें बाहर से जो है क्या क्या चीज़ें चाहिए। अच्छा है कि इसी वक्त आ गया था हमारे घर पहुंचने से पहले, और बेहतर है क्या बंदा बार बार जो है वो बाहर आए, एक ही दफ़ा जो है वो बाहर जब निकले ना तो फिर पूरा ही जो भी सामान घर पे चाहिए वो लेके हम लोग चले जाएं। तो अभी बस हमारे काम तो हो चुके हैं, अब हम मार्केट जा रहे हैं। हमारे घर के बिल्कुल पास है। हमारे घर की लोकेशन मुझे इस वजह से बहुत अच्छी लगती है कि हर चीज़ जो है वो बहुत ही पास है, वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको सब कुछ ही मिल जाता है, ये कह लें। तो हम लोग मार्केट जा रहे हैं, हमारे एरिया की मार्केट है और कामरान मार्केट हम उसको कहते हैं। वहाँ से थोड़े से फ्रूट्स लेंगे, कुछ जो है वो शॉप से भी चीज़ें लेनी है, तो वो आप लोग आगे देख लेंगे। हम लोग जब यहाँ से गुज़र रहे थे तो यहाँ पे शूटिंग भी हो रही थी किसी ड्रामा की। पहले तो हम लोगों ने रास्ते में वो देखा कि शूटिंग हो रही है, तो हम लोग आगे चले गए फ्रूट्स लेने। फ्रूट हम लोगों ने थोड़े से लिए हैं, फिर हम लोगों ने सोचा कि शूटिंग की जो है वीडियो बनाते हैं। पहले मैं उसको वीडियो को ऐड करने लगी थी व्लॉग में, मगर फिर मैंने नहीं की इस वजह से कि कहीं मतलब ड्रामे की है तो कोई मसला ना हो जाए, कोई कॉपीराइट क्लेम ना आ जाए, तो मैंने उस वजह से ऐड नहीं किया। थोड़ी सी है वो आप आगे देख लीजिएगा। और फ्रूट में हम लोगों ने जो है थोड़े से एप्पल्स लिए थे। मिठा आया हुआ है, मिठा बहुत अच्छा लगता है हम लोगों को, तो मिठा जो है तकरीबन रोज़ ही लिया जाता है। उसके अलावा अनार आ गए हैं, बनानास थोड़े से लिए थे। ऐसे थोड़े थोड़े हमने फ्रूट्स ले लिए थे घर के इस्तेमाल के लिए। और ये वो आपको सामने बंदा खड़ा नज़र आ रहा होगा कैमरा में, वहाँ पे जो है वो शूटिंग हो रही थी। और बस यहाँ से कॉर्नर से हम लोगों ने थोड़े से समोसे लिए थे और अब हम जो है वो घर जा रहे हैं। घर जाके जो है बस थोड़ा सा जो है काम था वो किया। फिर हमने खाला से बात कर ली थी कि खाला जान हम आपको रात को खाने को लेके जाएंगे तो आप इतने बजे रेडी रहिएगा। तो बस अब हम जो है सारे खाला जान के साथ खाला को लेके जा रहे हैं। पहले तो पूरे रास्ते हम खाला से पूछते रहे आपको किधर जाना है, क्या खाना है, आपका क्या खाने का दिल है, क्योंकि हमने उन्हें कहा वीआईपी गेस्ट तो आप हैं, आप बताएं। वो हमें आगे से कह रही थी नहीं जो आप लोगों का दिल है आप बताएं। फिर बस हम डिसाइड ये हुआ एंड पे कि हम लोग टिक्का खाने जाते हैं, क्योंकि खाला जान जो है वो इतना बाहर उनका निकलना नहीं होता है, वो ज़रा अवॉइड ही करती हैं कि मैं बाहर ना जाऊं, क्योंकि आजकल आपको पता है हालात किस तरीके के हैं। तो वो बस हमारे ही साथ जा रही हैं। तो हम लोगों ने सोचा खाला को जो है मेरठ ही लेके चलते हैं। मेरठ हम लोग जो है वो थर्ड टाइम खा रहे हैं, आप लगातार व्लॉग्स में देख ही रहे होंगे। मगर मेरठ ऐसा है कि उसका खाना अच्छा है, हमें पता है कि खाना अच्छा है होगा, ज़बरदस्त होगा, बैठने का एनवायरनमेंट सही होगा, तो वो जगह अच्छी है। मतलब खाला के साथ हम चांस नहीं लेना चाहते कि खाला को कहीं ऐसी जगह लेके जाएं जहाँ खाना भी अच्छा ना हो। तो मेरठ आए हैं और उस दिन से भी ज़्यादा रश है। अगर आप परसों का व्लॉग देखिए बंस रोड वाला, तो बंस रोड वाले दिन से भी ज़्यादा रश है। और ये गुरु मंदिर है जगह का नाम। और सामने वो जो मस्जिद कल के व्लॉग में मैंने आपको दिखाई थी, वो देखें माशाल्लाह कितनी प्यारी लग रही है सजी हुई। ये दूर से ही नज़र आ रही थी और इतनी खूबसूरत लग रही थी। इधर इतनी ज़्यादा रौनक थी, एक तो मस्जिद इतनी प्यारी लग रही थी, दूसरा मेरठ का जो अपना ही एक रश था। आप देखिए पूरी रोड पे बारबेक्यू का स्मोक जो है हुआ हुआ है और बहुत ज़्यादा लोग उधर खड़े हुए हैं। ये लोग लाइव बारबेक्यू करते हैं, लाइव टिक्का बनाते हैं, पराठा और जो भी इनकी और चीज़ें हैं, कबाब हो गए, सीख कबाब हो गए, ये सारी चीज़ें। लास्ट टाइम हम जिस जगह में बैठे थे मेरठ में, अभी हम उस जगह पे नहीं बैठे। वो जगह जो है वो रिजर्व्ड हुई हुई थी फैमिलीज़ के लिए बहुत, क्योंकि वो बड़ी जगह थी। तो इस बार भी हमें अच्छी जगह मिल गई बैठने के लिए। सबसे ज़बरदस्त बात है कि कराची की गर्मी में ना एसी इधर मौजूद है और आपको खाने की क्वालिटी अच्छी मिलेगी। उसके अलावा एनवायरनमेंट जो है वो बहुत फैमिली वाला है। और वो इन्होंने अपनी स्पेशल चटनी जो है वो लेकर आ गए हैं और साथ में सैलेड। सैलेड हमेशा फ्रेश होती है, ये नहीं है कि जो अनियंस हैं वो पुराने हैं या स्मेल आ रही हो या कुछ भी ऐसा, हमेशा फ्रेश होती है सैलेड भी। और चटनी तो आप इनसे जितनी कहें उतनी ला के देंगे, और लेकिन टेस्ट भी बहुत अच्छा है। और ये बस हमारा जो है ऑर्डर आ चुका है। हम लोगों ने पराठे और टिक्के मंगवाए थे और साथ में एक और चीज़ भी मंगवाई है, वो आप लोग देख लीजिएगा।
पराठे तो इतने ज़बरदस्त लग रहे थे उस टाइम, गरम गरम, और टिक्के भी गरम गरम आए थे। तो अच्छा हाँ, साथ में हम लोगों ने इनका हलवा मंगवाया। अगर आप लोग कभी भी जाएं आप लोग इनका हलवा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत बैलेंस्ड उसका मीठा होता है और बहुत अच्छा उसका जायका आता है पूरी पराठे का और हलवे का। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बस अभी हम लोग जो है वो टिक्के रख रहे हैं। सब ने अपने लिए जो है अपनी पसंद का मंगवाया था। आपको तो पता है मैं और अम्मी जो है, अम्मी की वजह से ही मेरी बल्कि जो आदत है वो चेस्ट की हो गई है। खाला ने अपने लिए स्पेशल लेग का मंगवाया था, उन्हें लेग पसंद है। वैसे लेग ये बात होती है, लेग ड्राई नहीं होता, ज़्यादा जूसी होता है। और ये मेरा बाइट है, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। इतना गर्म था, एक तो पूरी पराठा बहुत गर्म था, उसके बाद टिक्का बहुत गर्म था, तो मुझसे तो तोड़ा ही नहीं जा रहा था। फिर मुझे अम्मी ने कहा कि बहुत हो गया, अभी तुम साइड पे रखो और कुछ खा लो, वरना हमेशा ऐसा होता है कि ठंडा हो जाए। तो फिर आपको पता है पूरी पराठा ठंडा हो जाए तो वो मज़ा नहीं आता खाने के अंदर। तो अम्मी मुझे तो ये बोल दिया, लेकिन उसके बाद अम्मी जो है वो खुद कितना स्लो खा रही हैं, अभी तक उन्होंने अपना टिक्का आप कहें कि स्टार्ट भी नहीं किया है। और ये मेरी बाइट है हलवे की। हलवा तो वाकई बहुत मज़े का होता है, अगर आप लोगों को पसंद है आप लोग ज़रूर इसे खाइएगा, मैं टोटली इसको रिकमेंड करूँगी। और बस हम लोग जो है अब ऑलमोस्ट यहाँ से खाना खा चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह खाला को बहुत अच्छा लगा था, खाला जान को तो बहुत मज़ा आया था। वो भाई को इतनी दुआएं दे रही थी कि मुझे लेकर आए हो, काफ़ी अच्छा लगा और हमें भी बहुत मज़ा आया, क्योंकि फैमिली साथ होना, ढेर सारे बंदे हो तो मज़ा उन्हीं में ही आता है, वैसे भी मज़ा नहीं आता है। लेकिन अम्मी का जो टिक्का है ना वो उधर का उधर ही है। ये आप देखिए हम सब ख़त्म कर चुके हैं और अम्मी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके जो है वो उसको खा रही है। और ये मेरी बाइट है जो कि मैंने सिंपल टिक्के की और चटनी के साथ ली थी, मैंने पूरी पराठा ऐड नहीं किया था। और ये भी जो इसका भी फ्लेवर है ना वो भी बहुत मज़े का है। अगर मतलब जैसे कि आप हैं और आप पूरी पराठा नहीं खाना चाह रहे, ज़्यादा ऑयली, तो आप इसके जो टिक्का है ना जस्ट उसी को ही खाएं, उस टिक्के का भी अपना ही बहुत फ्लेवर है। और रबीउल अव्वल की वजह से मैंने आप लोगों को रोज़ ही दिखा रही हूँ कि माशाल्लाह से कराची बहुत प्यारा सजा रही हैं सारे लोग, लोग अपने घर भी सजा रहे हैं। उसके अलावा जो यहाँ की गवर्नमेंट है वो गलियाँ सजा रही हैं। आपने देखा कायदे आज़म का मज़ार पे भी इन्होंने पिंक कलर की लाइट्स लगाई हुई हैं और इतना खूबसूरत रास्ता सजा हुआ था। अभी तो इतने दिन हैं आने में, पर लेकिन बारह रबीउल अव्वल को ना एक अलग ही बाहर रौनक होगी, अलग ही सेलिब्रेशन हो रही होगी। तो इंशाल्लाह वो दिन तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी, उस दिन तो बहुत ही मज़ा आएगा। और अभी आप सारा रास्ता देखें, सारे रास्ते में भी इतना ही प्यारा इन लोगों ने सजाया हुआ है। पूरी रोड, स्पेशली जो पुरानी सब्ज़ी मंडी की रोड है ना, ये सजी हुई है और ये मदनी चैनल वालों का एरिया है। उन लोगों ने तो इतना खूबसूरत सजाया हुआ है। मदनी वाले हमेशा हर साल रबीउल अव्वल में अपना सारा एरिया ऐसे सजाते हैं। उनकी जितनी भी मस-, मस्जिद है वहाँ पे, वो अपनी मस्जिद को भी इतने प्यारे तरीके से ही ऐसे ही लाइट्स लगा के रोशन करते हैं। और बस अभी हम लोग जो है वो एक और जगह खाने पे जा रहे हैं, खाला को डिज़र्ट खिलाएंगे। और खाला जान का जो दिल था वो था बलोच का फालूदा खाने का। बलोच का फालूदा हम लोग हमेशा से खाते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है। ये गुलशन चौरंगी पे डाका बेकर्स है, उसके साथ है बिल्कुल, और काफ़ी मशहूर है, आराम से आप लोगों को मिल जाएगा। तो हम लोगों ने तो जो है इनका जो हमेशा ऑर्डर करते हैं ना फालूदा, वही ऑर्डर किया था। साथ में यहाँ से भाई ने जो है हम सबको वो लेके दिए थे, मोतिये के जो ब्रेसलेट्स होते हैं ना, मोतिये के फूल के, वो हम लोगों ने यहाँ से लिए थे फूल वाले से। और हमने ऑर्डर किया था रोज़ फ्लेवर्ड का फालूदा। दो ही फालूदे मंगवाए थे क्योंकि मीठा इतना ज़्यादा फैमिली नहीं खाती है, बस थोड़ा सा जो है खाला ने लिया था, खाला फिर घर पार्सल ले गई थी, स्पेशल नहीं करवाया था हम लोगों ने, ये नॉर्मल था मगर ये बहुत ही मज़े का होता है। तो आप लोग इसको भी अगर ट्राई करना चाहें, फालूदा पसंद है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बस ये थी हमारी आज की रूटीन, इतने मज़े की और बहुत हमें भी बहुत अच्छा लगा खाला जान के साथ बाहर जाके। और मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी आज का व्लॉग जो है वो अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोगों को पसंद आया तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। उसके अलावा Instagram का जो यूज़र नेम है वो सामने स्क्रीन पर आ रहा है, आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं और उसके अलावा मैं इसका डिस्क्रिप्शन लिंक में भी डाल दूँगी। और आज का व्लॉग देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।